हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Electromotive force की। उससे पहले स्टूडेंट्स थोड़ा सा मैं ये सर्किट के बारे में आपको समझाता हूँ, फिर आपको ये थोड़ा अच्छा समझ में आएगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ देखिए, यहाँ पर एक बैटरी लगी है, एक रेजिस्टेंस और फिर करंट ये फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या कर रहा है कि जो ये बैट, जो हमारा ये बैटरी है, बैटरी क्या कर रहा है, इस इलेक्ट्रॉन को एनर्जी दे रहा है और एनर्जी देने के बाद, एनर्जी लेने के बाद इलेक्ट्रॉन ऐसे करके यहाँ से लोअर पोटेंशियल होते हुए हायर पोटेंशियल में मूव कर रहा है। तो आपको पता है कि जब इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव करता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, करंट फ्लो करता है, ठीक है ना। यानी इलेक्ट्रॉन के मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, करंट फ्लो करता है। तो ये बैटरी क्या कर रही है, इस इलेक्ट्रॉन को बार बार एनर्जी दे रही है और इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी को ले रहा है और उसके बाद हायर पोटेंशियल जा रहा है और वहाँ से क्या हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर काम, जो बैटरी का जो काम है वो क्या है आपका, एनर्जी देना, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, the energy supply by the battery to the unit, unit charge is moving, moving from lower potential to higher potential is called E M F, ठीक है। तो इसे ही ई एम एफ बोलते हैं। ई एम एफ का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनों को मो-, इलेक्ट्रॉनों के का मोशन कराना, ठीक है, लोअर से हायर पोटेंशियल की ओर, जिसकी वजह से क्या हुआ, सर्किट में करंट का फ्लो हो जाता है, ठीक है। तो यही काम है आपका, इसी को क्या बोलते हैं, ई एम एफ बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो E M F is equal to W upon Q लिख सकते हैं हम लोग, और डब्ल्यू अपॉन क्यू को हम लोग पता है ना पोटेंशियल डिफरेंस भी बोलते हैं, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट याद रखना कि जो ई एम एफ है और पोटेंशियल है अपने आप में काफ़ी अलग अलग है, ठीक है। तो फिलहाल तो ये भी क्या है कि ये भी work done to moving a charge from lower potential to higher potential ही है, और इसको हम ई एम एफ बोल रहे हैं। तो E M F, E M F और ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल जो है आपका, ये पोटेंशियल डिफरेंस ये आपका दोनों अलग अलग है। आपको पता है ना पोटेंशियल क्या करता है, पोटेंशियल क्या करता है, दो टर्मिनल के बीच में पोटेंशियल ड्रॉप को मेजरमेंट करने के काम आता है, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस क्या करता है, दो, दो टर्मिनल के बीच में अगर मेरे को ये, अगर इसका क्या करना है, ये इसका पोटेंशियल निकालना है, तो मैं यहाँ पर पोटेंशियल मीटर लगा दूँगा और पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कर लूँगा, ठीक है। जबकि ई एम एफ क्या कर रहा है, ये एनर्जी प्रोवाइड करके इलेक्ट्रॉन को मोशन करा रहा है, ठीक है। तो इसकी जो यूनिट होती है स्टूडेंट जूल पर कूलम होती है, ठीक है, जो, जो सेम यूनिट है वोल्ट के यूनिट के, ठीक है ना। तो, अ, स्टूडेंट जो, अ, जो ई एम एफ होता है, ठीक है, जो ई एम एफ होता है मेनली आपका क्या होता है, इसमें जो केमिकल एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज हो रही होती है, ठीक है। Chemical energy change into electrical energy, और उसमें कुछ आपके केमिकल रिएक्शंस होते हैं, और केमिकल रिएक्शन होने के बाद क्या होता है कि इलेक्ट्रॉनों का एक, अगर ये लिक्विड है और हमारे दो टर्मिनल है सपोज यहाँ पर, ठीक है, और ये सर्किट बना रखा है, तो यहाँ से जब हम इसको, जब इसमें डिप करके रिएक्शन, रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ पहुँच जाता है, ठीक है, मोशन करते हैं, लेकिन मोशन करने के क्या होता है, इसमें करंट का फ्लो हो जाता है।
तो स्टूडेंट इसमें क्या होता है कि जब इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव कर रहे होते हैं तो ना यहाँ पर क्या होता है, लिक्विड में क्या करते हैं, लिक्विड के कुछ पार्टिकल्स होते हैं जो इलेक्ट्रॉन की मोशन का अपोज करते हैं, ठीक है। तो उस उस टाइम में क्या होता है, जो जो इलेक्ट्रॉन थे वो प्रॉपर तरीके से मतलब बहुत ज़्यादा मोशन में यहाँ इस दूसरे टर्मिनल नहीं पहुँच पाते हैं, ठीक है। तो इसमें भी क्या होता है, इसका अपना रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। मतलब ये लिक्विड क्या करेगा, इनके इलेक्ट्रॉन का मोशन का अपोज करेगा, तो यहाँ पर भी क्या होगा, रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है जनरल, मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन भी, मतलब सॉरी, इसमें रेजिस्टेंस भी इसका अपना इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन टोटल अमाउंट में यहाँ नहीं पहुँच पाते, ठीक है। कुछ अमाउंट में जैसे सौ है तो सौ में से मतलब ninety eight, ninety, ninety seven ऐसे पहुँचते हैं, तो दो तीन इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उनका मोशन बहुत कम हो जाता है, वो वो बहुत देर में पहुँचते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारा ज़्यादा करंट फ्लो नहीं कर पाता इसमें, ठीक है ना। कुछ अमाउंट में इसका रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाता है इसके अंदर ही, ठीक है। तो इसको ये आपकी पूरा का पूरा क्या है, एक सेल है, ठीक है, ये बैटरी है। इस बैटरी को मैंने क्या किया है, सर्किट में लगाया, तो इसमें यहाँ पर मैंने देखो सिंबलाइज कर रखा है यहाँ पर कि ये इलेक्ट्रॉन, ये आपका क्या ईएमएफ है और इसका अपना क्या है, रेजिस्ट, इंटरनल रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो हमारे पास अगर मैं किसी सर्किट में लगाऊँगा तो हमारे पास कुछ अप्लायंसेस होंगे, ठीक है ना। यहाँ पर कुछ सर्किट में आपने जितने भी अप्लायंसेस आपने जोड़ रखे हैं तो उसका अपना रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। बाकी सेल का भी अपना खुद खुद रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। तो टोटल अमाउंट में जो हमने अगर करंट फ्लो कराना चाहते हैं सर्किट में, तो उतने अमाउंट में अगर हमारे पाँच एम्पेयर की, अगर आपका, अगर अगर कोई आपका सेल है पाँच एम्पेयर का आपका सेल है, तो ये पाँच एम्पेयर ना देके ये आपको देगा कितना करंट देगा, ये देगा आपका four point eight ampere current flow कराएगा मतलब सर्किट में, ठीक है। क्यों ऐसा होता है, क्योंकि इसका अपना इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। और अब स्टूडेंट देखिए यहाँ पर मैंने इस करंट को मेजरमेंट करने के लिए मैंने इन दो टर्मिनल के बीच में क्या लगा दिया, एक वोल्ट मीटर लगा दिया, ठीक है, जो क्या करेगा, एक पोटेंशियल ड्रॉप को मेजरमेंट करेगा अक्रॉस द रेजिस्टेंस, ठीक है। इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या करेगा, वोल्ट मीटर कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है इसको मेजरमेंट करेगा, ठीक है ना। और फिर हम यहाँ देखते हैं इसमें अगर मैं इस ई एम एफ को कैलकुलेट करना चाहूँ, मतलब कितनी करंट अगर फ्लो करेगी इस सर्किट में, कितनी करंट, अगर ये मेरा सर्किट है, इस सर्किट में कितनी करंट फ्लो कर, कर रही है, अगर मैं उसको कैलकुलेट करना चाहूँ तो हम इस फॉर्मूले से I equals to V upon R, Ohm's law से यहाँ भी कैलकुलेट कर सकते हैं। आई इक्वल्स टू वी क्या है अभी, वी क्या होगा, ये ई होगा, ठीक है। पोटेंशियल क्या होगा अभी, वी होगा, ई होगा, ठीक ना, अपॉन रेजिस्टेंस क्या है, एक ये आर ये है और एक आर ये है, तो R plus R, total resistance R plus R हो गया। इसको जब सॉल्व करूँ तो E is equal to I R plus I R small R, ठीक है। जहाँ पर ये I R होगा इसको मैं बोल सकता हूँ, इसको वी बोल सकता हूँ, वी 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 बी ना बोल के यहाँ पे वी टी बोल दो, ठीक है। वी टी क्या होगा, ये टर्मिनल वोल्टेज, ठीक है, ये जो वोल्टेज लगा रखा है ये टर्मिनल वोल्टेज हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये I R क्या होगा, इंटरनल रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। I R, I R क्या है आपका, ये अपना जो, ये क्या है, इंटरनल, ये इंटरनल रेजिस्टेंस हो गया, और ये करंट जो उसमें फ्लो कर रही है, ठीक है। और ये वी टी क्या होगा, ये अक्रॉस द पोटेंशियल, क्या होता है, टर्मिनल, टर्मिनल वोल्टेज है, और ई is equal to एक इस टाइप का रिलेशन आता है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको कि अगर सपोज that अगर मैं देखूँ ना, अगर पोटेंशियल जीरो, पोटेंशियल जीरो तो इसका मतलब ये नहीं कि ई एम एफ जीरो होगा, ठीक है। पोटेंशियल जीरो हो सकता है बट ई एम एफ उसमें जीरो नहीं होगा, ठीक है ना। अगर आपने सपोज आप, आपने सर्किट में इसको ऑन कर रखा है, सर्किट आपने इसको ऑन कर दिया तो उस केस में करंट तो फ्लो नहीं करेगा, करंट फ्लो नहीं करेगा तो पोटेंशियल ऑब्वियसली इसमें जीरो होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ई एम एफ उस टाइम में जीरो हो, ठीक है। लेकिन ये जरूरी, ये हो सकता है कि आपका ई एम एफ जीरो हो तो ऑब्वियसली क्या होगा, पोटेंशियल भी जीरो होगा, ठीक है। तो इस टाइप की कुछ चीज़ें हैं इनमें। तो यही आपका क्या था, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स था। तो यही था स्टूडेंट्स इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है। Okay students, thank you.